दहेज उत्पीड़न व मारपीट कर गंभीर रूप से घायल कर देने के आरोप में दो अभियुक्तगण गिरफ्तार। प्रभारी निरीक्षक विज्ञानकर सिंह के नेतृत्व में उप निरीक्षक नन्दलाल यादव मय पुलिस टीम के द्वारा थाना स्थानीय पर पंजीकृत में वांछित अभियुक्तगण जयदीप पुत्र बालकिशुन मौर्य, पवन मौर्य पुत्र मुन्नीलाल मौर्य निवासीगण उसरी खास थाना उरुवा बाजार जनपद गोरखपुर को गिरफ्तार किया गया। माननीय न्यायालय जनपद गोरखपुर द्वारा अभियुक्त मनोज कुमार पांडे उर्फ बबलू को पाँच वर्ष सश्रम कारावास व बीस हजार रुपये के अर्थदंड से दंडित किया गया। जनपद गोरखपुर में चलाए जा रहे ऑपरेशन सिकंजा अभियान के क्रम में माननीय न्यायालय में विचाराधीन गंभीर अपराधों को निरंतर पैरवी के परिणाम स्वरूप आज दिनांक तेरह तीन दो हजार तेईस को माननीय न्यायालय एडीजे छः जनपद गोरखपुर द्वारा अभियुक्त मनोज कुमार पांडे उर्फ बबलू पुत्र हरिशंकर पांडे निवासी दाऊदपुर दक्षिणी समाज घर थाना कैंट जनपद गोरखपुर, भादवी थाना कैंट जनपद गोरखपुर अपराध का दोषी पाए जाने पर अभियुक्त को पाँच वर्ष सश्रम कारावास व बीस हजार रुपये के अर्थदंड से दंडित किया गया। तिवारीपुर में व्यपहरण कारित करने के आरोप में अभियुक्त गिरफ्तार। क्षेत्राधिकारी गोरखनाथ के कुशल नेतृत्व में उप निरीक्षक रविकांत निगम मय टीम द्वारा थाना गोरखनाथ जनपद गोरखपुर पर पंजीकृत मुकदमा संख्या एक सौ तिरालीस दो हजार तेईस धारा तीन सौ तिरसठ भादवी से संबंधित अभियुक्त कलाम पुत्र अजीमुल्लाह अंसारी निवासी पिपरापुर थाना तिवारीपुर जनपद गोरखपुर को गिरफ्तार किया गया तथा अपहर्ता को सकुशल बरामद किया गया। सीएम योगी आदित्यनाथ ने गोरखनाथ मंदिर में लगाया जनता दरबार। गोरखनाथ मंदिर में सीएम योगी आदित्यनाथ ने लगाया जनता दरबार। सीएम योगी ने प्रदेश भर से आए लगभग 400 से अधिक लोगों से मुलाकात कर उनकी समस्याओं को सुना और अधिकारियों को उचित कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। बड़हलगंज में चिल्लूपार के विधायक राजेश त्रिपाठी ने कहा कि सनातन संस्कृति की रक्षा के लिए आर्य समाज ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। गोला गोरखपुर। चिल्लूपार के विधायक राजेश त्रिपाठी ने कहा कि सनातन संस्कृति की रक्षा के लिए आर्य समाज ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। महर्षि दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना कर हिंदू संस्कृति रक्षा और उसमें व्याप्त हो रही कुरीतियों के निर्मूलन में लिए जो संघर्ष किया वह अविस्मरणीय है। कार्यक्रम में आर्य समाज बड़हलगंज के वेदपाल आर्य, विनोद जायसवाल आर्य, गोविंद जी आर्य, संजय आर्य, प्रकाशवीर आर्य, झिनकू मिश्र, रामू गौड़, महेश उमर, दिनेश चौरसिया, राजन निगम, ईश्वरलाल जायसवाल सोनी प्रमुख रूप से मौजूद थे।
नौसड़ से अवैध कच्ची शराब के क्रय विक्रय निष्कर्षण करने वाले तीन अभियुक्तगण गिरफ्तार। गोरखपुर के कुशल पर्यवेक्षण में तथा राजेंद्र सिंह थानाध्यक्ष थाना राजघाट गोरखपुर के कुशल नेतृत्व में अवैध कच्ची शराब के क्रय विक्रय निष्कर्षण करने वाले तीन अभियुक्तगण अनिल मौर्य पुत्र लालमन मौर्य निवासी दौसा थाना सिकरीगंज जनपद गोरखपुर, रामू साहनी पुत्र पट्टू साहनी निवासी नौसड़ थाना गीडा जनपद गोरखपुर, विवेक यादव उर्फ कान्हा पुत्र पलकधारी यादव निवासी मुक्तेश्वर नाथ मंदिर थाना राजघाट जनपद गोरखपुर को 650 लीटर अवैध कच्ची शराब, दो किलोग्राम यूरिया व सात किलोग्राम नौसादर के साथ गिरफ्तार किया गया। मंगलामुखी द्वारा किया गया महिलाओं का सम्मान। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर विभिन्न क्षेत्रों में अपना अहम योगदान देने वाली महिलाओं सशक्तिकरण बनाने के लिए मंगलामुखी जन कल्याण उत्थान संस्थान द्वारा सम्मानित किया गया। आज अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस साप्ताहिक समारोह 8 मार्च से 15 मार्च तक चलने वाले कार्यक्रम में विजय चौक स्थित एक होटल परिसर में मंगलामुखी किन्नर जन कल्याण उत्थान संस्थान की ओर से गोरखपुर व आसपास के क्षेत्रों के विभिन्न सामाजिक कार्यकर्तियों, चिकित्सकों, समाज सेवियों, गृहिणियों, कलाकारों को सम्मानित किया गया। दो वांछित अपराधियों के विरुद्ध धारा बयासी सीआरपीसी के तहत नोटिस चस्पा कर मुनादी कराई गई। बड़हलगंज द्वारा थाना स्थानीय पर पंजीकृत मुकदमे से संबंधित वांछित अभियुक्त गोपाल यादव पुत्र हरिनाथ यादव निवासी ग्राम कल्याणपुर मिसरौली थाना बड़हलगंज जनपद गोरखपुर तथा मुकदमा संख्या दो सौ पच्चीस दो हज़ार बाईस धारा तीन सौ दो एक सौ बीस बी भादवी से संबंधित वांछित अभियुक्त रिंकू उर्फ प्रेमनारायण यादव पुत्र स्वर्गीय रामदेव यादव निवासी कल्याणपुर थाना बड़हलगंज जनपद गोरखपुर के विरुद्ध न्यायालय श्रीमान सीजीएम महोदय जनपद गोरखपुर द्वारा निर्गत धारा बयासी सीआरपीसी के अंतर्गत उद्घोषणा अधिपत्र का तामिला अभियुक्तगण उपरोक्त के घर पर उद्घोषणा अधिपत्र की प्रति उनके घर के सामने की गेट पर सहज दृश्य भाग पर चस्पा कर किया गया तथा गांव में घूमकर डुगडुगी बजाकर मुनादी कराई गई तथा गांव के सार्वजनिक लोगों को इकट्ठा कर उपरोक्त उद्घोषणा को जोर जोर से पढ़कर सुनाया गया।
उनवल में जमीनी विवाद में उलझा मदरसे का बाउंड्री निर्माण कार्य, पुलिस प्रशासन परेशान। उनवल नगर पंचायत में मदरसा अरबिया अंजुमन इस्लामिया ग्रांटेड मदरसा अपने परिसर के जमीन पर बाउंड्री लगवाने में विफल है। विगत 25 वर्षों से बनी बाउंड्री के उच्चीकरण करने को लेकर एडेड मदरसा अपनी बाउंड्री नहीं चला पा रहा है। हैरत की बात यह उक्त बाउंड्री को लेकर एसपी ग्रामीण सहित तहसील प्रशासन अनेकों बार उक्त विवादित प्रकरण का भौतिक सत्यापन कर चुके हैं। सीओ अनुराग सिंह ने आज शाम विवादित जमीन व बाउंड्री को देखा तथा लोगों से जानकारी ली गई। उनका कहना है कि आख्या वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक को प्रेषित किया जाएगा।
गुड्डू अहमद।
क्या मामला है? किस स्कूल का मामला?
ये जैसे मदरसे का
क्या ये नाम है मदरसे का?
मदरसे का नाम मदरसा अरबिया अंजुमन इस्लामिया।
क्या मामला है?
इस मामला गेट बन रहा था, गेट पे ऑलरेडी आठ फीट का दरवाल दीवार चला हुआ है। ये महिला और मुस्तकिम व्यक्ति है, वो दीवार उठने नहीं दे रहा है, कह रहा है कि मेरा नंबर है, ऑलरेडी मदरसा उस पर बाउंड्री करवाई हुई है, आठ फीट का बाउंड्री चला हुआ है उस पर।
उसी पे चलवाना है।
जी, उसी पे चलवाना है।
तो इस पे उच्च अधिकारियों को जानकारी
सारे अधिकारियों के संज्ञान में है, यहाँ तक कि डीएम से लेके जितने अधिकारी हैं सबके संज्ञान में ये मामला है। कप्तान, एसओसीओ, उसमें महिला द्वारा और मुस्तकिम द्वारा दबंगई से तो कहती है कि हम महिला में हैं, हम कुछ भी कर देंगे, कोई मेरा कुछ कर नहीं पाएगा।
मतलब दबंगई इसमें किया जा रहा है।
गोला के बेवरी चौराहे पर किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष कामेश्वर सिंह का हुआ भव्य स्वागत। किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष कामेश्वर सिंह का नगर पंचायत गोला में आगमन पर बेवरी चौराहे पर भाजपा किसान मोर्चा के जिला उपाध्यक्ष नवनीत राय के नेतृत्व में पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं के साथ फूलमाला और अबीर गुलाल लगाकर भव्य स्वागत किया गया। इस अवसर पर वरिष्ठ नित्यानंद मिश्रा, भाजपा जिला कोषाध्यक्ष शत्रुघ्न कसौधन, आपदा एवं सेवाएं विभाग के जिला सह संयोजक इंद्र बहादुर वर्मा, सदन तिवारी, चंद्रशेखर त्रिपाठी, देवेश निषाद, अमर पटेल, अविनाश मिश्रा, आलोक तिवारी, विनोद तिवारी सहित अधिक संख्या में भाजपा कार्यकर्ता मौजूद रहे। अपनी मांगों को लेकर संविदा कर्मियों ने कार्य का किया बहिष्कार। विद्युत उपकेंद्र गोला पर विद्युत विभाग के संविदा कर्मियों के द्वारा बहत्तर घंटों के लिए कार्य का बहिष्कार कर धरना प्रदर्शन किया गया है। कर्मियों का कहना है कि अगर उनकी मांगे मान ली जाती हैं तो हम कार्य पर वापस चले जाएंगे। संविदा कर्मियों के बारह सूत्रीय मांगों को पहला मांग संविदा कर्मियों को नियमित कर्मचारियों के बराबर वेतन, मृतक संविदा कर्मियों के आश्रितों को बीस लाख मुआवजा, संविदा कर्मियों को घायल या अप अपंगता की स्थिति में वेतन की व्यवस्था दिया जाए। धरना में प्रमुख रूप से संविदा कर्मी संजय सिंह, रामप्रवेश, सुदर्शन, सोनू मौर्य, कन्हैया यादव, सुदर्शन मिश्रा, पवन कुमार, अमन चौहान, विद्यासागर, चंदन सहित आदि संविदा कर्मी मौजूद रहे।
भाजपा किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष कामेश्वर सिंह का कौड़ीराम में हुआ भव्य स्वागत। किसान मोर्चा के जिला महामंत्री राजेश सिंह राजन के नेतृत्व में कौड़ीराम चौराहे पर हुआ स्वागत। युवाओं में रहा जबरदस्त उत्साह। इस मौके पर किसान मोर्चा के जिला उपाध्यक्ष विकास इंटरनेट भाजपा मंडल अध्यक्ष कौड़ीराम अनिल दुबे, मंडल महामंत्री प्रकाश पांडे, कौड़ीराम व्यापार मंडल अध्यक्ष विनय सेठ, लल्लू बाबा अन्य सैकड़ों युवाओं ने फूलमालाओं के साथ गगनभेदी नारे लगाते हुए स्वागत किया। कौड़ीराम में कबीर कोहिनूर पुरस्कार से सम्मानित हुए डॉक्टर संतोष वर्मा एवं डॉक्टर विनय श्रीवास्तव। सदगुरु कबीर आश्रम सेवा संस्थान राजस्थान के प्रतिनिधि मानद कुलपति द्वारा प्राथमिक स्वास्थ्य कौड़ीराम में प्रभारी चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर संतोष वर्मा एवं world record holder honorary doctor Vinay Srivastava को कबीर कोहिनूर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। इस दौरान प्रमुख रूप से केशव प्रसाद श्रीवास्तव, तारकेश्वर मणि त्रिपाठी प्रधान, सूर्यभान गुप्ता, रवि प्रकाश राय, सुरेश साहनी, दुर्गेश राय, विनय कुमार दुबे, उमेश कुमार वर्मा आदि गणमान्य लोग उपस्थित थे। सोने की चैन लेकर फरार हुआ उचक्का। गोला थाना क्षेत्र के अंतर्गत गोपालपुर में एक महिला से सोने की चैन में लॉकेट लगवाने के बहाने एक उचक्का चैन लेकर फरार हो गया। पीड़ित ने पुलिस को सूचना दी है, पुलिस जांच कर रही है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार सुबह नौ बजे सत्तर वर्षीय सावित्री देवी पत्नी सत्यराम राय घर के बाहर टहल रही थी, तभी एक उचक्का हेलमेट लगाकर दोपहिया वाहन से आया और कहा कि भैया ने भेजा है, अपना सोने का चैन दे दीजिए, उसमें लॉकेट लगवाना है। महिला ने जैसे ही चैन दिया, उचक्का लेकर फरार हो गया। इस संबंध में थानाध्यक्ष अश्वनी तिवारी का कहना है कि सीसीटीवी फुटेज के आधार पर जांच पड़ताल की जा रही है। बड़हलगंज में मदरिया मठ पर विजय कौशल महाराज ने कहा कि हनुमत कथा श्रवण से होती है सौभाग्य की शुरुआत। गोला गोरखपुर। जीवन में जब राम की कृपा होती है तो हनुमत कथा सुनने का सौभाग्य प्राप्त होता है। जिस पर प्रभु हनुमान की कृपा हो उसका कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता है। भगवान राम जब फुर्सत में होते हैं तो सब काम छोड़कर हनुमत जी की कथा सुनते हैं। उक्त बातें कथा व्यास संत प्रवर विजय कौशल महाराज ने कही। वे क्षेत्र के सिद्धपीठ मदरिया में आयोजित सप्त दिवसीय हनुमत महायज्ञ व हनुमत कथा अमृत वर्षा में पहले दिन उपस्थित श्रद्धालुओं को कथा का रसपान करा रहे थे।